हेलो दोस्तों, ये है Hero की passion pro BS6। इसमें ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट मिलते हैं। ये है इसका डिस्क वेरिएंट, इसमें छः कलर का ऑप्शन मिलता है। आप देख रहे हैं इसका मून येलो कलर। इस वीडियो में आपको इसके फीचर्स, माइलेज और प्राइस के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। जैसा कि आप इसकी डिज़ाइन को चारों तरफ से देख सकते हैं, इसका लुक काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। इसमें येलो, सिल्वर और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन इस बाइक को एक ज़बरदस्त रोड प्रेजेंस देता है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर आपको जो है एक ब्लैक कलर का विंड शील्ड का ग्लास देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर Hero का थ्री में लोगो दिया गया है और इसके नीचे की साइड में भी आपको डिजाइन देखने को मिल जाती है। और इसमें आपको नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है, जिसके अंदर 35 वाट का बल्ब दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और इसके वाइजर पे आपको जो है कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेगा और यहाँ पर आपको शार्प टाइप के नॉर्मल बल्ब वाले इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। अब आप इसके साइड की तरफ से देखोगे तो इसका जो मडगार्ड है वो डुअल टोन फिनिश में दिया गया है, येलो और ब्लैक में। और यहाँ पर आपको IBS का लोगो दिया गया है, जैसा कि इसमें इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। इसमें आपको 240 mm की डिस्क ब्रेक दी गई है। यहाँ पर आपको एक रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है और यहाँ पर आपको कन्वेंशनल फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। और इसके फ्रंट वाले टायर के साइज़ की बात करें तो अस्सी सौ अठारह का यहाँ पर आपको टायर साइज़ मिल जाता है, जिसमें आपको सीएट कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें आपको सीएट कंपनी के टायर दिए गए हैं। अब आप इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखोगे तो नीचे की साइड में आपको ब्लैक थीम देखने को मिल जाती है। ओवरऑल नीचे की साइड में ब्लैक दिया गया है। अब इसके फ्यूल टैंक की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक के कावल के ऊपर येलो कलर दिया गया है। यहाँ पर आपको passion का स्टिकर दिया गया है ब्लैक कलर का और यहाँ पर आपको प्रो का स्टिकर देखने को मिल जाता है बड़ा सा, और जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। अब आप इसके पेट्रोल टैंक को देख सकते हो, इसमें आपको 10 लीटर की कैपेसिटी मिल जाती है और सिल्वर फिनिश का दिया गया है और काफ़ी लंबा दिया गया है। यहाँ से आप इसके साइड कावल को देख सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहे हैं इसके लुक के हिसाब से, और जो कि सिल्वर और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन दिया गया है इसमें। और यहाँ पर आपको इसके साइड पैनल पर I three S का लोगो मिल जाता है और इसमें आपको डुअल टोन कलर दिया गया है सिल्वर और ब्लैक। यहाँ पर आपको programmed F I fuel injection system की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में यहाँ पर आपको येलो कलर का Hero का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर आपको येलो कलर की पट्टी भी मिल जाती है। अब इसके पीछे वाले टायर के साइज की बात करें तो यहाँ भी आपको अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको सीएट कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं, जैसा कि आप इसके पीछे के टायर की ग्रिप को देख सकते हो। और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है और इसमें आपको ट्विन सॉक्स टाइप के सस्पेंशन दिए गए हैं, जिसको आप अपने वेट के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो दोस्तों। अब दोस्तों इसके रियर प्रोफाइल की तरफ चलें तो यहाँ से आप इसके रियर प्रोफाइल को देख सकते हो। लुक जो है काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर की ग्रैब हैंडल मिल जाता है, Hero का स्टिकर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप इसकी टेल लैम्प को देख सकते हो, ऊपर की तरफ से भी आपको रोशनी मिल जाती है और इसमें नॉर्मल बल्ब दिया गया है और जो कि इसका जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और यहाँ से आप इसके इंडिकेटर को देखोगे तो नॉर्मल बल्ब वाले मिल जाते हैं पीछे और यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर और नंबर प्लेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों।
अब इसके साइड की तरफ चलें तो यहाँ भी आपको जो है ग्राफिक्स की पट्टी देखने को मिल जाती है और यहाँ भी आपको जो है Hero का लोगो मिल जाता है। और यहाँ पर आपको इसकी जो सीट है, जो कुशनिंग है वो काफ़ी सॉफ्ट दी गई है रिपिलियन और राइडर के लिए, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। अब इसके साइड पैनल पर देखोगे तो यहाँ भी आपको आई थ्री एस का लोगो देखने को मिल जाता है, जैसा कि इसमें आई थ्री एस टेक्नोलॉजी दी गई है दोस्तों। अब इसके पीछे की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का साडी गार्ड देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और इसमें आपको जो है प्लास्टिक का चेन सेट का कवर दिया गया है, जो कि फुली ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है और यहाँ भी आपको प्रोग्रामेड एफआई की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि इस बाइक में फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम दिया गया है आई थ्री एस टेक्नोलॉजी के साथ में। और इसमें आपको फोर गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। और इसके इंजन के ऊपर आपको जो है Hero की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और इसका जो इंजन है वो फुली ब्लैक कलर का दिया गया है। और इसमें आपको कंपनी फिटेड क्रैश गार्ड मिल जाता है और एक सिंगल हॉर्न भी मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। जैसा कि दोस्तों ये फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी बाइक है तो इसके पेट्रोल टैंक में आपको दो से तीन लीटर पेट्रोल रिजर्व करके रखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी फ्यूल पंप और फ्यूल मोटर ख़राब हो सकती है और आपको भारी नुकसान हो सकता है। और इसके एग्जॉस्ट पे आपको एक क्रोम की प्लेट भी मिलती है जो कि अभी असेंबल नहीं है। अब आप इसके इंजन की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको फुली ब्लैक कलर का इंजन देखने को मिल जाता है और इसके इंजन के हेड के ऊपर आपको एक स्पार्क प्लग दिया गया है। और यहाँ पर इसके एग्जॉस्ट की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको एक कैटेलिटिक कन्वर्टर देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर एक मेटल की प्लेट भी लगाई गई है जो कि फुली मैट ब्लैक कलर में दिया गया है। और इसके ऊपर की साइड में एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है। अब इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें आपको 113 सीसी का air cooled four stroke single cylinder B S six F I का इंजन मिलता है, जो आपको मैक्सिमम पावर देता है nine point one five P S की seven thousand five hundred R P M पर, जो आपको मैक्सिमम टॉर्क देता है 9.89 एनएम का 5000 आरपीएम पर। तो अब हम बात करते हैं इसके मीटर कंसोल की। तो सबसे पहले मैं इसकी चाबी को ऑन कर देता हूं तो इसमें आपको एनालॉग और डिजिटल टाइप का मीटर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो इकोनॉमी जोन, यहाँ पर आपको न्यूट्रल लाइट, यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल लाइट और यहाँ पर आपको जो है इंजन माल फंक्शन लाइट और साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट, यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है, यहाँ पर आपको स्पीड और किलोमीटर रीडिंग, यहाँ पर आपको ट्रिप की बटन मिल जाती है, यहाँ पर आपको फ्यूल रीडिंग, यहाँ पर आपको आई थ्री एस की लाइट मिल जाती है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आई थ्री एस की लाइट जल चुकी है। अब दोस्तों आप इसके हैंडल बार रॉड को देखोगे तो ब्लैक मैट फिनिश में मिल जाती है, जिसके ऊपर आपको Hero की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। और यहाँ पर आप इसके साइड मिरर को देख सकते हो, काफ़ी यूनिक साइड मिरर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको पासिंग का स्विच मिल जाता है और यहाँ पर आपको लो बीम हाई बीम का स्विच, यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल इंडिकेटर स्विच, यहाँ पर आपको हॉर्न का स्विच। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो रेड कलर की बटन यहाँ पर आपको सेल्फ की दी गई है। अब दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट और इसके इंजन का साउंड आपको सुना के दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ से सुन सकते हो।
इसके इंजन का साउंड आप सुन सकते हो कैसा लग रहा है, आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। अब दोस्तों आप इसके एग्जॉस्ट का भी साउंड सुन सकते हो, आपको कैसा लग रहा है। यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का साउंड नोट कर सकते हो दोस्तों। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा साउंड लगा इसका। अब मैं इसकी चाबी को ऑफ कर देता हूँ दोस्तों। अब इसके माइलेज की बात करें तो इसमें आपको पैंसठ से सत्तर किलोमीटर का आसानी से माइलेज मिल जाता है अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में पचास से साठ की स्पीड में मेंटेन करके चलाते हो तो। अब मैं बात करूँ इसके ऑन रोड प्राइस की, तो इसमें आपको ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट मिलते हैं। इसके ड्रम वेरिएंट का ऑन रोड प्राइस है पचासी हज़ार पाँच सौ रुपये और इसके डिस्क वेरिएंट का ऑन रोड प्राइस है अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये। इसमें आपको तीन हज़ार का फ़र्क देखने को मिलता है। ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें। आप भी अगर इसका ऑन रोड प्राइस अपने शहर का जानना चाहते हो तो आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।